हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 7th की worksheet number 32, जो कि फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2021 की वर्कशीट है। एंड आज का सब्जेक्ट है बच्चों Social Science, और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है devotional paths to the divine. तो चलिए इस वर्कशीट को स्टार्ट करते हैं। Dear students, we have studied in class 6 that history is not studying the history of kings or queen but of common man, monuments, literature, etc. also form part of history. तो बच्चों हिस्ट्री में हम सिर्फ राजा और रानियों के बारे में नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ डेट्स के बारे में नहीं पढ़ते हैं, बल्कि हम उस समय के जो आम लोग थे, उस समय के जो मॉन्यूमेंट्स हैं, लिटरेचर हैं, उन सभी को हम हिस्ट्री का पार्ट मानते हैं। We will study a particular period of history of Hindu literature, that is Bhakti Kaal, through various worksheets on this chapter. तो हम इस वर्कशीट में डिस्कस करेंगे Bhakti Kaal पीरियड को। We will try to find out how the lives of saints, writers, philosophers, women and different section of society during this period. <clears throat> What was their thoughts on different ways of life and philosophy. तो हम इस वर्कशीट में ये भी जानेंगे कि उस समय के जो सेंट्स थे, जो राइटर्स थे, फिलोसफर्स थे, वुमेन थी और सोसाइटी के अलग-अलग सेक्शंस थे, वो क्या सोचते थे, वो कैसे रहते थे, क्या लाइफस्टाइल था उनका और उनका जो थॉट था लाइफ को लेके और फिलॉसफी क्या थी उस समय की। Dear students, you may have seen people perform rituals of worship or singing bhajans, kirtans or qawwalis or even repeating the name of God in silence, and noticed that some of them are moved to tears. This was not the case of earlier. Such in intense devotion or love of God is the legacy of various kinds of bhaktis and Sufi movements that have evolved since the 18th century, that is medieval period. तो medieval period के टाइम पे ये Bhakti Kaal स्टार्ट हुआ और इसमें अलग-अलग तरीके से भगवान की पूजा की जाने लगी, जैसे कि भजन है, कीर्तन है, कवाली है, या फिर साइलेंट होकर गॉड को याद करना है, उनके नाम को बोलना है। ये सारे अलग-अलग तरीके हैं जिसके द्वारा लोग भगवान की पूजा करते हैं और इसकी शुरुआत हुई थी एट्थ सेंचुरी में, यानी कि मेडिवल पीरियड के टाइम में। The idea of a supreme God, यानी कि वो आइडिया जिस, जिसमें ये माना जाता है कि भगवान सुप्रीम है, सबसे ऊपर है।
Before large kingdoms emerged, different groups of people worshipped their own gods and goddess. तो बच्चों शुरू शुरू में जो इंडिया है वो यूनाइटेड नहीं था, इसके अलग-अलग पार्ट्स में लोग रहा करते थे और वो आपस में एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे। तो उनका पूजा करने का तरीका, रहने का तरीका एक दूसरे से अलग था। पर जैसे जैसे डेवलपमेंट हुई तो ये सारे लोग एक दूसरे को जानने लग गए और इनके थ्रू इनका इंटीग्रेशन हुआ, इनके थॉट्स का, इनका वेज का, वॉर्शिप के तरीके का, ये आपस में इन्होंने एक दूसरे को इन्फ्लुएंस किया। The idea that all living things pass through countless cycles of birth and rebirth, performing good deeds and bad, came to be widely accepted. और फिर ये माना जाने लग गया कि वो इंसान जो कि, अ, बुरे काम कर रहा है वो उसका जन्म होगा, फिर मृत्यु होगी और इस तरीके से वो इस साइकिल में फंसा रहेगा। एंड वो पर्सन जो कि अच्छे काम करता है वो इस साइकिल से मुक्ति पालेगा। The idea that all human beings are not equal even at birth gained ground during this period. और इस समय एक ऐसा, अ, टाइम सामने आया जहाँ पे ये देखा गया कि जन्म के आधार पर, यानी आपका बर्थ किस फैमिली में हुआ है उसके आधार पर आपको प्रिविज-, प्रि-, अ, प्रिविलेजेस मिलते थे। वो पर्सन जो नोबल, अ, क्लास में पैदा हुआ है, नोबल फैमिली में पैदा हुआ है, उसे बहुत ज़्यादा राइट्स मिलते थे और वो पर्सन जो माना जाता था कि निचली कास्ट में पैदा हुआ है उसे इस तरीके के राइट्स नहीं दिए जाते थे। Many people were uneasy with such ideas and turned to the teachings of Buddha or the Jainas, according to which it was possible to overcome social differences and break the cycle of rebirth through, through personal efforts. तो वो लोग जिनको ये माना जाता था कि इन्हें पढ़ने का अधिकार नहीं है, इनको पूजा का अधिकार नहीं है, तो उन लोगों को अट्रैक्ट किया बुद्ध और जैन ने, क्योंकि इनके अकॉर्डिंग ये माना जाता था कि हर एक पर्सन भगवान को, अ, वॉर्शिप कर सकता है, उन तक पहुंच सकता है अपने पर्सनल एफर्ट्स के द्वारा। Others felt attracted to the idea of a supreme God who could deliver humans from such bondage if approached with devotion. और बहुत से लोग इसलिए भी, अ, इस तरफ अट्रैक्ट हुए क्योंकि इनका मानना था कि जो गॉड है वो सुप्रीम है, वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है और हम जितने भी दुख और तकलीफ़ इस दुनिया में सह रहे हैं उन सभी से हम छुटकारा पा सकते हैं अगर हम भगवान की शरण में चले जाएं। This idea advocated in the Bhagavad Gita grew in popularity in the early centuries of the common era. और ये जो हमने अभी बात पढ़ी है कि गॉड सुप्रीम है, ये अवधारणा ग-, भगवत गीता से ली गई है और वहीं से ये चीज़ें बाहर निकली हैं।
नेक्स्ट है Shiv, Vishnu and Durga as supreme deities came to be worshipped through elaborate rituals. तो उस समय के अगर हम कहें सबसे इम्पोर्टेंट भगवान थे तो शिव, विष्णु और दुर्गा ही थे और इन्हीं को वॉरशिप किया जाता था। At the same time gods and goddesses worshipped in different areas came to be identified with Shiva, Vishnu और दुर्गा। तो अलग-अलग जगह पे जो छोटे-छोटे हम कहें मूर्तियाँ बनाई जाती थी और अलग-अलग नाम से देवी और देवताओं की जो पूजा की जाती थी, ऐसा माने जाने लग गया कि वो शिव, विष्णु और दुर्गा के ही अवतार हैं। In the process local myths and legends came a part of the Purani, uh, Puranic stories and methods of worship recommended in the Puranas were introduced into, into the local cults. तो इस तरीके से जो पुराणास में, अम, एक्सप्लेन किया गया है मेथड्स, उन सबको लोकल कल्ट्स में, रिचुअल्स में अपनाया जाने लग गया। Eventually the Puranas also laid down that it was possible for devotees to receive the grace of God regardless of their caste status. और बाद में पुराण में भी ये चीज़ मानी जाने लग गई कि अगर आप इस जीवन में अच्छे काम करते हैं तो आपका कास्ट कुछ भी हो, आप भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। The idea of bhakti became so popular that even Buddhist and Jainas adopted these beliefs. और फाइनली जब ये बिलीव्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए तो इन सबको बुद्धिस्ट और जैन धर्म में भी अपना लिया गया। बच्चों, अब इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, what ideas turn people to the teaching of, um, Buddhas और जैनास, यानी वो कौन सी टीचिंग्स थी बुद्ध और जैन धर्म में जिसकी तरफ लोग अट्रैक्ट हुए। चलिए इसके आंसर को लिख लेते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 1 का आप आंसर लिखेंगे, according to the teachings of Buddha और Jainas it was possible to overcome social differences and break the cycle of rebirth through personal effort. तो यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ पे ख़त्म करेंगे और ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 में हमसे पूछा है, which idea of a supreme god advocated in Bhagavad Gita attracted people, यानी भगवत गीता में ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जिनको एडवोकेट किया गया है जिससे लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हुए। चलिए इसका आंसर लिख लेते हैं। तो बच्चों आप सेकंड क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे, the people felt attracted to the idea of a supreme god who could deliver humans from such bondage if approached with devotion or bhakti. This idea advocated in the Bhagavad Gita grew in popularity in early centuries of the common era. तो ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। और ये थी आज की हमारी Social Science की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.